लॉकडाउन के चलते जहां पिछले कुछ दिनों से फिल्मों की शूटिंग बंद पड़ी है, वहीं इस साल फिल्म की रिलीज पर भी लॉकडाउन का असर देखने को मिला है। कई सारी ऐसी मूवियां हैं जो लॉकडाउन के चलते रिलीज नहीं हो पाई हैं। इनमें bollywood के सुपरस्टार जिनमें salman khan, अक्षय कुमार, आमिर खान और ranbir kapoor जैसे नाम शामिल हैं। ये वही सुपरस्टार्स हैं जिनकी फिल्म लॉकडाउन के चलते रिलीज नहीं हो पाई। आमिर खान की मूवी laal singh chadha भी लॉकडाउन के चलते अटकी हुई है। वहीं salman khan भी अपनी मूवी राधे भैया को रिलीज करने की तैयारी में है। वहीं दूसरी ओर Ranbir Kapoor starrer movie Brahmastra Christmas पर रिलीज हो सकती है। और इसी बीच खबर आ रही है कि फिल्म राधे भैया को भी दिसंबर में रिलीज़ किया जा सकता है। पहले ये कयास लगाए जा रहे थे कि salman khan की मूवी राधे भैया अक्षय कुमार की मूवी सूर्यवंशी के साथ अगस्त में रिलीज़ की जा सकती है, लेकिन ये मूवी अब दिसंबर में रिलीज़ किए जाने की बात कही जा रही है। सलमान और रणबीर के झगड़े के बारे में तो सभी जानते हैं। सभी को पता है कि कैटरीना को लेकर शुरू हुई सलमान और रणबीर की लड़ाई आज तक जारी है और अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि ये दोनों बॉक्स ऑफिस पर भिड़ सकते हैं। इसके पहले भी दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला देखने को मिला था, जब salman khan और ranbir kapoor की मूवी race 3 और sanju बॉक्स ऑफिस पर एक दूसरे को टक्कर देती नजर आई थी। हालांकि इस लड़ाई में ranbir kapoor की sanju ने salman khan की रेस को पछाड़ दिया था और अब ये दोनों सुपरस्टार एक बार फिर बॉक्स ऑफिस पर अपनी फिल्मों से एक दूसरे को टक्कर देने के लिए तैयार है। ब्रह्मास्त्र के मेकर्स ने फिल्म को 20 दिसंबर को रिलीज करने का ऐलान कर रखा है और राधे भैया को भी इसी टाइम रिलीज करने का फैसला लिया जा रहा है। अब ये दोनों bollywood के सुपरस्टार अपनी फिल्मों से एक दूसरे को कितनी टक्कर दे पाते हैं, ये तो इनकी फिल्म के रिलीज के बाद ही पता चलेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.